मित्रों, कहते हैं कि भगवान शिव काल के भी काल है। भगवान शिव के लिए न तो कोई देव है और न ही कोई दानव, न कोई बड़ा है, न कोई छोटा, न तो कोई अधिक प्रिय है, न कोई कम, वो सबको एक समान रूप से देखते हैं। अगर कोई राक्षस भी उनकी भक्ति करता है तो शिव जी उसे भी अपने भक्तों के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। ऐसे ही उन्हें देवों के देव mahadev नहीं कहा जाता है। अगर आप भगवान शिव का ध्यान करते हैं, निरंतर उनका नाम लेते हैं या उनकी पूजा करते हैं, तो ये पांच महाशक्तियां हमेशा आपके साथ रहती है, आपकी रक्षा करती रहती है और आपके कार्यों को बनाती रहती है और हर एक मुसीबत जो आपको हानि पहुंचाए उससे आपको दूर रखती है। क्योंकि भगवान शिव के साथ पांच ऐसे देवता है जो उनसे हमेशा जुड़े रहते हैं और जो आपकी हमेशा रक्षा करते हैं। जो भी भगवान शिव की भक्ति करने लगता है या निरंतर उनके नाम लेता है, उसके साथ की पांच महाशक्तियों स्वयं चलना शुरू कर देती है और उसे भगवान शिव के साथ साथ महाशक्ति के रूप में इन पांच देवताओं का साथ भी मिल जाता है। सबसे पहले महाशक्ति के रूप में जो देवता आपका साथ देते हैं वह kal bhairav है। kal bhairav भगवान शिव के rudra रूप है। kal bhairav काल से भी बड़े हैं, जो काल से परे है वह kal bhairav है। kal bhairav अपने आप में भगवान शिव है। भगवान kal bhairav भूत, प्रेत, पिशाच सबके अधिपति है, राजा है और उनकी आज्ञा के बिना कोई भी बुरी शक्ति आपका अहित नहीं कर सकती। जो भगवान शिव की भक्ति करता है, भगवान शिव की पूजा करता है, ऐसे लोगों पर kal bhairav की कृपा हमेशा बनी रहती है। जिसके साथ स्वयं भगवान kal bhairav हो, उसे भला इस बात की क्या चिंता। जो दूसरी महाशक्ति आपके साथ होती है वह है nandi ji. nandi ji भगवान शिव के बहुत करीब है और शिव जी की सेवा में सदैव तत्पर रहते हैं और नंदी mahadev को भी अपने कंधे पर बैठा लेते हैं। जो भगवान शिव की पूजा या उनको निरंतर स्मरण करता है, स्वयं nandi ji उनका रक्षण करते हैं और उन्हें सभी मुसीबत से बाहर निकालते हैं। और सबसे बड़ी बात, nandi ji भगवान शिव के भक्तों की प्रार्थना शिव जी तक जल्दी ही पहुंचा देते हैं, जिससे भगवान शिव के भक्तों की मनोकामना जल्दी पूरी हो जाती है।
तीसरी महाशक्ति जो स्वयं आपका रक्षण करती है वह है veerbhadra. veerbhadra भगवान शिव के जटाओं से जन्मे अत्यंत शक्तिशाली है। इसका अनुमान आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब राजा दक्ष को पराजित करना किसी के बस में नहीं था, वह राजा दक्ष भी veerbhadra के प्रचंड रूप को देखकर पूरी तरह भयभीत हो गए थे और veerbhadra के हाथों मारे गए थे। भगवान शिव की पूजा करने से आपको स्वयं veerbhadra जी का रक्षण प्राप्त होता है और veerbhadra आपके जीवन में आने वाली सभी बुरी शक्तियों का नाश कर देते हैं। जो चौथी महाशक्ति है उसके आगे कोई भी बुरी शक्ति, संकट, चिंता टिक नहीं पाते और वो महाशक्ति है हनुमान जी। इस समय में जिस भगवान को जल्दी प्रसन्न करके उनकी कृपा पाई जा सकती है वो हनुमान जी है। जिस तरह हनुमान जी ने श्री राम के सभी संकटों को दूर किया था, उसी तरह जो भगवान शिव की पूजा करते हैं, हनुमान जी हमेशा उनके सभी संकटों को हर लेते हैं। जिस किसी को हनुमान जी की कृपा प्राप्त हो जाती है, उसके जीवन के सारे कष्ट धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं, मन का डर खत्म होने लगता है, चिंता खत्म होने लगती है और वह निडर और मजबूत बन जाता है। हनुमान जी हर कदम पर उसकी रक्षा करते हैं और उसका साथ देते हैं। जो आखिरी महाशक्ति आपका साथ देती है, उनका तो बस नाम लेने से ही जीवन सफल हो जाता है, वह है श्री राम। श्री राम भगवान शिव के इष्ट हैं और शिव सदा श्री राम का नाम जपते रहते हैं। इस तरह भगवान शिव और राम एक दूसरे के पूरक हैं। जो भी भगवान शिव जी की पूजा करते हैं या उनका नाम जपते हैं, तो अपने इष्ट की पूजा से भगवान श्री राम भी प्रसन्न हो जाते हैं और अपनी कृपा बनाए रखते हैं। अगर कोई शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय श्री राम मंत्र बोलना है, तो भगवान शिव और श्री राम दोनों उसकी रक्षा करते हैं। तो इस प्रकार अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं या उनका नाम लेते हैं, तो ये पांच महाशक्तियां हमेशा आपका साथ देती है और रक्षा करती है। तो मित्रों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करके कमेंट में हर हर mahadev लिखना न भूलें और चैनल gyangangahindi को सब्सक्राइब जरूर करें। जय bholenath.